The government release all prisoners, release, release, release the curfew.
It doesn't anything to revive.
Monsoon सत्र का नौवां दिन, कार्यवाही में आज तख्तियों के इतर शरीक था गुस्सा। जिक्र था राष्ट्रपति Droupadi Murmu के अपमान का। Lok sabha की कार्यवाही शुरू होते ही केंद्रीय मंत्री smriti irani ने कांग्रेस सांसद Adhir Ranjan Choudhary पर एक एक कर कई हमले किए। सुनिए।
Droupadi Murmu Congress party की घृणा का केंद्र बनी। कांग्रेस के पुरुष नेताओं ने Droupadi Murmu को कठपुतली कहा। कांग्रेस के घृणित कार्य करने वाले पुरुष नेताओं ने द्रौपदी को अमंगल का प्रतीक कहा। और कल कांग्रेस के नेता सदन ने देश की राष्ट्रपति को राष्ट्रपत्नी कहकर संबोधित कर उनका अपमान किया। कांग्रेस पार्टी आदिवासी महिला का ये सम्मान पचा नहीं पा रही। India apologize to the nation. माफी मांगो इस देश से, माफी मांगो Sonia Gandhi आदिवासियों से, माफी मांगो।
भयंकर गुस्से के बीच Lok sabha की कार्यवाही बारह बजे तक के लिए स्थगित कर दी गई। उधर कांग्रेस सांसद Adhir Ranjan Choudhary ने अपने बयान पर क्या सफाई दी, सो भी सुन लीजिए।
चूक हुआ है, चूक हुआ है, चूक हुआ है। राष्ट्रपति की आर्टिकल साठ के तहत उस दिन जो समारोह में शपथ ग्रहण की थी, उस दिन हम सब मौजूद मौजूद थे वहां। राष्ट्रपति जो भी हमारे सर्वोच्च स्थान पर बैठे हैं, सदन में राष्ट्रपति जी की बुलाए पर ही हम लोग आते हैं, ऐसा नहीं आते। तो जिनकी बुलाए पर आते हैं, मैं उनको कैसा सम्मान कर सकता? लेकिन चूक हुआ तो क्या करे, अभी फांसी में लटका दो। बस एक बार चूक किया, राष्ट्रपति राष्ट्रपति कहते कहते अचानक मुंह से राष्ट्रपति निकल चुके। मैं एक बंगाली हूं, हिंदी आदि नहीं है मेरा, कोई ग्रामेटिकल एरर हो सकते, ये अलग बात है, लेकिन मैं सपने में भी नहीं सोच सकता, मैं सपने में भी नहीं सोच सकता कि राष्ट्रपति जी को किसी शब्द में अपमान करा।
Lok sabha की कार्यवाही बारह बजे फिर से शुरू हुई। Adhir Ranjan Choudhary के बयान पर हंगामा इतना कि सदन की कार्यवाही को शाम चार बजे तक के लिए स्थगित कर दिया गया। इस बीच Lok sabha में केंद्रीय मंत्री smriti irani और कांग्रेस अध्यक्ष Sonia Gandhi के बीच तीखी नोकझोंक हुई। दरअसल Lok sabha में बारह बजे सदन स्थगित होने के बाद बीजेपी के सांसद Sonia Gandhi इस्तीफा दो का नारा लगा रहे थे। Sonia Gandhi सदन के बाहर जा रही थी, लेकिन वो नारेबाजी के बीच वापस लौटी और रमा देवी के पास गईं और बताया कि Adhir Ranjan Choudhary ने माफी मांग ली है। इसी बीच smriti irani ने कमेंट किया तो Sonia Gandhi नाराज हो गईं। उन्होंने तेज आवाज में कहा, don't talk to me. सदन के सूत्रों द्वारा ये दावा किया जा रहा है। हालांकि बीजेपी और कांग्रेस दोनों के अपने अपने पक्ष भी हैं।
शाम चार बजे सदन की कार्यवाही फिर से शुरू हुई। हंगामे का शोर और इस बीच सभा की कार्यवाही को उनतीस जुलाई सुबह ग्यारह बजे तक के लिए स्थगित कर दिया गया। अब चलते हैं Rajya Sabha की ओर। कार्यवाही शुरू हुई। सदन के पटल पर पेपर्स रखे गए। हंगामा कर रहे विपक्षी दलों के सदस्यों को चेतावनी दी गई।
This is not the way. This is not the way. These members who have brought placards, note down their names.
अब वित्त मंत्री Nirmala Sitaraman ने Adhir Ranjan Choudhary के बयान का जिक्र किया। उधर विपक्षी दलों के सदस्यों ने चेतावनी को अनसुना कर दिया। नारेबाजी की गई कि दूध दही पर चर्चा करो। वेल में उतरे विपक्षी दलों के सदस्यों से कहा गया कि वे प्ले कार्ड्स न दिखाएं। इसके बाद कार्रवाई को बारह बजे तक के लिए स्थगित कर दिया गया। Rajya Sabha की कार्रवाई बारह बजे फिर से शुरू हुई। राष्ट्रपति Droupadi Murmu पर किए कमेंट को लेकर सत्ता पक्ष ने नाराजगी जाहिर की। केंद्रीय मंत्री Piyush Goyal ने कांग्रेस पर गंभीर आरोप लगाए।
उसके ऊपर आज, आज उसी वही व्यक्ति ने और एक और वक्तव्य करके उस उस अपमान को पुनः दोहराया।
सिर्फ माननीय पीयूष जी की बात ही रिकॉर्ड पे जा रही है। Please please.
उन्होंने शुरुआत करके कि देश के राष्ट्रपति कोई भी हो, चाहे वो ब्राह्मण हो, चाहे वो आदिवासी हो, क्या हमारे देश के राष्ट्रपति को जात पात के राजनीति में कांग्रेस डालना चाहती है?
House is adjourned for two P M.
इस पर mallikarjun kharge ने कहा कि जिस सदस्य ने ये कमेंट किया है वो Lok sabha के सदस्य हैं, उनके बारे में इस सदन में आवाज़ नहीं उठा सकते हैं। इसके बाद हंगामा बढ़ा और उपसभापति ने तीन और सदस्यों को सदन की इस हफ्ते की कार्यवाही से निलंबित कर दिया।
That this House having taken a serious note of the misconduct of Sri Sushil Kumar Gupta, Sri Sandeep Kumar Pathak and Sri Ajit Kumar Bhuiya, who have entered the well of the House, shouted slogans and displayed placards this morning, thereby disrupting the proceedings of the House in utter disregard to the House and the authority of the chair, and having been named by the chairman, resolves by the chair resolves that the above mentioned member members be suspended from the services of the Council of the remainder of the current week.
विपक्षी दलों के सदस्य तख्तियां लेकर वेल में हंगामा करने लगे। हंगामे का शोर इतना कि कार्रवाई की आवाज दबने लगी, जिसके चलते Rajya Sabha की सदन की सदन को भी दोपहर दो बजे तक के लिए स्थगित कर दिया गया। Rajya Sabha फिर से शुरू हुई। विपक्षी दलों के सदस्य फिर तख्तियां लेकर वेल में पहुंच गए। सदन को तीन बजे तक के लिए एक बार फिर स्थगित कर दिया गया। हंगामे की फिर वही तस्वीर Rajya Sabha के फिर से शुरू होते हुए दिखी। पीठासीन भुवनेश्वर कालिता ने संदीप कुमार पाठक, सुशील गुप्ता और अजीत कुमार भुइयां, जिन्हें सदन की कार्रवाई से इस हफ्ते के लिए निलंबित किया गया है, उन्हें सदन से बाहर जाने को कहा, लेकिन विपक्षी दलों के सदस्य वेल में उतरकर हंगामा करने लगे। कार्रवाई के हिस्से में फिर से चार बजे तक का स्थगन आया। Rajya Sabha की कार्रवाई में भी कुछ नई हलचल नहीं हुई। हंगामे का शोर और कार्रवाई उनतीस जुलाई सुबह ग्यारह बजे तक के लिए स्थगित कर दी गई। कुल मिला के आज पूरा सदन हंगामेदार रहा, काम धाम कुछ नहीं हुआ और जो हुआ वो आपने देखा। ये थी आज की संसद की कार्रवाई। कल फिर मिलेंगे सभी अपडेट्स के साथ। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।